परी की जादुई लिपस्टिक। गंगा नदी के किनारे एक रामपुर नाम का गांव बसा हुआ था। उस गांव के लोग मछलियों का व्यापार करके अपनी जीविका चलाते थे। उसी नदी के नीचे जलपरियों की एक दुनिया थी, जिसमें सभी जलपरियां हंसी खुशी से रहती थीं। जलपरियों की रानी सुभद्रा सभी जलपरियों का पूरा ध्यान रखती थी। रानी सुभद्रा की एक बेटी थी जिसका नाम राजकुमारी मीना था। रानी परी ने राजकुमारी मीना को नदी से बाहर जाने के लिए मना किया था, परंतु वहां की बाकी जलपरियां समय-समय पर पृथ्वी लोक की सैर करने आया करती थीं। एक दिन राजकुमारी मीना पृथ्वी लोक जाने के लिए समुद्र की जादूगरनी से मदद मांगने के लिए जाती है। हे जादूगरनी, मेरा पृथ्वी लोक पर जाने का बहुत मन है और मैं आज ही पृथ्वी लोक की सैर करना चाहती हूँ। कृपया मुझे पृथ्वी लोक पर जाने के लिए कोई जादुई शक्ति दे दीजिए। क्षमा कीजिए राजकुमारी मीना, परंतु जब तक रानी जलपरी की अनुमति नहीं होगी मैं आपको पृथ्वी लोक जाने नहीं दे सकती। मैं तुम्हें इन शक्तियों के बदले सोने की जादुई सौ मुद्राएं दूंगी। अब तो तुम मुझे पृथ्वीलोक जाने दोगी ना? जादूगरनी सौ सोने की मुद्राओं का नाम सुनकर लालच में आ जाती है और राजकुमारी परी को एक जादुई लिपस्टिक देती है। यह लो, यह एक जादुई लिपस्टिक है। इसे लगाते ही तुम एक खूबसूरत इंसानी लड़की में बदल जाओगी। मैंने तुम्हें जो शक्ति दी है यह केवल बारह बजे तक ही काम करेगी और बारह बजते ही तुम अपने असली रूप में आ जाओगी। इसलिए कृपया बारह बजे से पहले जललोक में आ जाना। ठीक है जादूगरनी, मैं समय पर आ जाऊंगी। और इस तरह समुद्र की सैर करते हुए राजकुमारी मीना पृथ्वी पर पहुंच जाती है और वह जादुई लिपस्टिक लगाकर एक सुंदर लड़की का रूप ले लेती है। जलपरी चलते चलते एक बाजार में आ जाती है और वहां से कुछ फल लेने के लिए पहुंचती है। भैया, मुझे यह फल चाहिए।
सौ रुपये के चार हैं, कितने दे दूँ?
भैया, परंतु मेरे पास तो रुपए नहीं है।
अगर तुम्हारे पास रुपये नहीं हैं तो तुम मुझे उसके बदले कोई कीमती चीज़ दे सकती हो।
मीना दुकानदार को कुछ सोने के सिक्के दिखाती है।
हाँ, यह सोने के सिक्के भी चलेंगे और इसके बदले मैं तुम्हें रोज़ कुछ फल दे दिया करूँगा।
मीना फल ले ही रही होती है कि तभी उसके हाथ से कुछ फल नीचे गिर जाते हैं। तभी वहां से गुजर रहा एक सुंदर नौजवान लड़का वह फल उठाकर दुकानदार को देता है।
भैया, आपके यह फल नीचे गिरे हुए थे, कृपया इन्हें ले लीजिए।
मीना उस सुंदर नौजवान युवक को देखकर उसे पहले ही नजर में पसंद कर लेती है और उसे उससे प्यार हो जाता है। जी धन्यवाद, क्या मैं आपका नाम जान सकती हूँ?
जी, मेरा नाम मोहित है और मैं यहीं पास के गांव में रहता हूँ।
तुम्हें अगर कोई फल खाना हो तो तुम इसमें से ले सकते हो, मैं इसके पैसे दे दूंगी।
नहीं, मैं बिना मजदूरी के किसी से कुछ नहीं लेता। मैं दो दिन से काम की तलाश में घूम रहा हूँ, परंतु मुझे अभी तक कहीं काम नहीं मिला। अगर तुम मुझे कुछ काम दे सकती हो तो मैं शायद तुम्हारे यह फल खा सकता हूँ।
क्यों नहीं, मेरे पास तुम्हारे लिए एक काम है, तुम मेरे पीछे पीछे आओ। इतना कहकर वह दोनों एक नदी किनारे पहुंच जाते हैं। तुम इस नदी के तट से मुझे रोजाना गांव घुमाने ले जाया करना, इसके बदले मैं तुम्हें सोने की सौ मुद्राएं दूंगी।
परंतु सौ मुद्राएं तो इस छोटे से काम के लिए बहुत ज़्यादा हैं।
हाँ, परंतु किसी भी मौसम में तुम्हें मुझे यहाँ से लेने आना पड़ेगा। इस काम के लिए सौ मुद्राएं ठीक हैं। इतना कहकर मीना और मोहित वहां से चले जाते हैं। मीना वहीं रुककर अपनी जादुई शक्तियों से वापस एक जलपरी बन जाती है और जललोक में चली जाती है। राजकुमारी मीना जललोक आने के बाद मोहित के बारे में बहुत कुछ सोच रही होती है और उसे मोहित ही मोहित दिखाई दे रहा होता है। अगले दिन राजकुमारी मीना फिर से उस जादूगरनी के पास जाती है और एक jadui लिपस्टिक मांगती है। जादूगरनी जी, मुझे पृथ्वीलोक बहुत अच्छा लगा और आज मैं फिर से पृथ्वीलोक की सैर करना चाहती हूँ। कृपया मुझे वह jadui रूप बदलने वाली लिपस्टिक दे दीजिए। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। यह जललोक के नियमों के खिलाफ है। अगर रानी जलपरी को यह पता चल गया तो वह मुझे इस जललोक से निकाल देंगी। आज मेरे पास तुम्हारे लिए सोने की सौ अशर्फियां हैं, क्या इतने में भी तुम नहीं मानोगी? जादूगरनी फिर से इतने सारे सोने के सिक्के देखकर लालच में आ जाती है और उसे वह जादुई शक्ति दे देती है। आज फिर से मीना पृथ्वी लोक पर चली जाती है। नदी तट पर पहुंचकर जलपरी उसी सुंदर लड़की का रूप ले लेती है। थोड़ी देर बाद मोहित भी वहां आ जाता है।
क्यों मोहित, तुमने आज इतनी देर क्यों लगा दी? मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं, चलो आज गांव में चलकर कुछ खाते हैं। मोहित जलपरी को एक रेस्टोरेंट में ले जाता है और वहां दोनों पेट भरकर खाना खाते हैं और बहुत सारी बातें भी करते हैं। मीना को मोहित से प्यार हो रहा था, परंतु मोहित गरीब लड़का था। वह इस बात से बेखबर था कि मीना उससे प्यार करने लगी है, क्योंकि मीना मोहित को इस काम के सौ सोने के सिक्के दिया करती थी, इसलिए मोहित भी इसे नौकरी की तरह कर रहा था। इसी तरह दिन निकल रहे थे। राजकुमारी मीना जादूगरनी को रोज सोने के सिक्के दिखाकर मोहित से मिलने आया करती थी और उससे बहुत सारी बातें किया करती थी। एक दिन राजकुमारी मीना के सभी सोने के सिक्के खत्म हो जाते हैं और आज उसके पास जादूगरनी को देने के लिए सिक्के नहीं होते हैं, जिसके कारण वह आज पृथ्वीलोक पर नहीं जा पाती। वहीं दूसरी तरफ मोहित बहुत देर तक नदी तट पर खड़ा होकर मीना का इंतजार कर रहा होता है। सुबह से शाम हो जाती है, परंतु मीना का कोई पता नहीं चलता। मोहित निराश होकर घर चला जाता है। इसी तरह कई दिनों तक मीना मोहित से नहीं मिलने आती, परंतु मोहित रोजाना मीना का इंतजार नदी के तट पर खड़े होकर किया करता था। एक दिन जब मीना के सब्र का बांध टूट जाता है तो वह जादूगरनी को सोने के सिक्के देने के लिए अपनी माँ के कमरे से सोने के सिक्के चुरा लेती है। ऐसा करते हुए उसे एक सिपाही देख लेती है। वह यह बात जाकर रानी जलपरी को बताती है। रानी परी यह सुनकर बहुत गुस्सा हो जाती है और उसे यकीन नहीं होता कि उसकी खुद की बेटी राजमहल से चोरी करेगी। रानी परी जल्दी से मीना को रंगे हाथ पकड़ लेती है।
यह क्या कर रही हो तुम मीना? तुम्हें पता है ना राजकोष से धन चुराने का अपराध क्या है? तुम रानी जलपरी की बेटी हो तो क्या हुआ, तुम्हें तुम्हारे अपराध का दंड जरूर मिलेगा।
माँ, कृपया मुझे माफ कर दीजिए, मैं यह धन जादूगरनी को देने के लिए चुरा रही थी। और इस तरह राजकुमारी मीना रानी परी को सारी बात बताती है।
सेनापति, जल्दी से जादूगरनी को हमारे महल में पेश किया जाए। उसकी हिम्मत कैसी हुई मेरी मासूम बेटी से सोने के सिक्के लेने की? क्योंकि रानी अभी बहुत छोटी है, इसलिए मैं उसका अपराध माफ कर रही हूँ, परंतु मैं जादूगरनी को माफ करने वाली नहीं हूँ।
माँ, जादूगरनी की कोई गलती नहीं है, मैंने ही उसे रोजाना सोने के सिक्कों का लालच दिया और वह मुझे पृथ्वी लोक जाने के लिए रूप बदलने वाली लिपस्टिक देती थी। माँ, मैं पृथ्वी लोक के एक लड़के से बात करने लगी हूँ और मुझे उससे प्रेम है। मैं उससे शादी भी करना चाहती हूँ।
यह क्या बोल रही हो बेटा तुम? तुम्हें पता है ना, वह प्रतिवर्ष हमारे जल लोक की कितनी मछलियों को मारकर खा जाते हैं। हमारा इंसानों के प्रति प्रेम का रिश्ता नहीं रह सकता। वह लोग हमारे पानी को गंदा करते हैं और इसमें कूड़ा कचरा भी डालते हैं। जललोक के नियम के अनुसार अगर तुम्हें किसी पृथ्वी लोक के लड़के से शादी करनी है तो तुम्हें भी एक आम इंसान की तरह रहना पड़ेगा और तुम कभी भी वापस जललोक नहीं आ पाओगी।
माँ, मुझे आपकी सभी शर्तें मंजूर हैं, बस मेरी शादी मोहित से करा दीजिए। मैं एक आम इंसान की तरह जीने के लिए तैयार हूँ। और इसी तरह सभी जलपरियां अपनी जादुई शक्तियों से पृथ्वी लोक पर पहुंचती हैं। वहां नदी तट पर खड़ा होकर मोहित मीना का इंतजार कर रहा होता है। मीना जल्दी से एक लड़की का रूप बदलकर मोहित के पास चली जाती है।
मीना जी, आप कहाँ गायब हो गए थे? मैंने आपका इतने दिन इंतजार किया, रोज घंटे खड़े होके यहाँ से निराश होकर गया, परंतु आज आप आ गए हो। अब आप मुझे छोड़कर कहीं मत जाना। इतने दिन आपसे अलग रहने के बाद मुझे एहसास हो गया है कि अब मैं आपके बिना नहीं रह सकता।
हाँ मोहित, मैं भी तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगी। मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, परंतु इससे पहले मैं तुम्हें एक राज की बात बताना चाहती हूँ। इतना कहकर मीना एक जलपरी के रूप में बदल जाती है। यह देखकर मोहित हैरान रह जाता है।
अरे यह क्या, तुम तो एक जलपरी हो। तुमने मुझसे यह बात अभी तक छुपा के क्यों रखी?
मुझे माफ कर देना मोहित, हमारे जललोक का यह नियम होता है कि हम जलपरियां किसी इंसान के सामने नहीं आ सकती, परंतु अब मैं आजाद हूँ और मैं हमेशा के लिए तुम्हारी बनकर रहना चाहती हूँ। मैंने जललोक हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया है। अब मैं भी एक आम इंसान की तरह तुम्हारे साथ पृथ्वी लोक पर रहूंगी। यह देखो, जललोक की सभी परियां मेरे साथ आई हैं। और इस तरह मोहित भी मीना से शादी करने के लिए तैयार हो जाता है। और उसी समय सभी जलपरियां अपनी जादुई शक्तियों से वहां पर शादी के मंडप तैयार कर देती हैं।
और मीना की शादी करा देती हैं। सभी जलपरियां दोनों को आशीर्वाद देकर वहां से गायब हो जाती हैं। मोहित और मीना पृथ्वी पर अपनी आगे का जीवन बिताते हैं। तो प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी यह कहानी? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसी नई नई kahaniya सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।